नीट के जो स्टूडेंट हैं जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है, सबसे पहले वो ये देखें तो रिजल्ट का बात बहुत क्लियर है हर स्टूडेंट को कि रिजल्ट दो तरह के आए। कुछ बच्चों का सिलेक्शन हो गया है और उनको एंटिसिपेट कर रहे हैं कि हाँ उनका जो रैंक है उसके बेसिस पर उनको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा या मेडिकल कॉलेज मिल जाएगा। परंतु तो कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो या तो बॉर्डर लाइन पे रह गए या सेलेक्ट नहीं हो पाए, परंतु तो आप थक चुके हैं, आपका कॉन्फिडेंस ख़त्म हो चुका है, आपको लगता है कि नहीं अब नीट में सिलेक्शन होना आपके बस की बात नहीं, या आपको लगता है कि मैं ऑलरेडी तीन चार साल लगा चुका हूँ और अब कोई मतलब नहीं है, तो विकल्प आपके पास एक तो केस बहुत स्पेशल है जिसके लास्ट ईयर सत्तर नंबर थे और इस साल छः सौ बीस नंबर आए। So hello student, welcome to my channel. और आज आपके लिए मैं लेकर आया हूँ एक और नया पॉडकास्ट, और इस पॉडकास्ट में मैं बात करूँगा नीट के रिजल्ट और रिजल्ट के बाद अब आगे आप क्या करें। तो रिजल्ट का बात बहुत क्लियर है हर स्टूडेंट को कि रिजल्ट दो तरह के आए। कुछ बच्चों का सिलेक्शन हो गया है और उनको एंटिसिपेट कर रहे हैं कि हाँ उनका जो रैंक है उसके बेसिस पर उनको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा या मेडिकल कॉलेज मिल जाएगा। परंतु तो कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो या तो बॉर्डर लाइन पे रह गए या सेलेक्ट नहीं हो पाए और वो काफ़ी तनाव है। और तनाव होना स्वाभाविक है क्योंकि जब आप पूरे एक साल की प्रिपरेशन कर लेते हैं और सिलेक्शन नहीं होता है या जितना आप अपने आप से एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं वैसा रिजल्ट नहीं आता है, तो तनाव तो स्वाभाविक है। परंतु उस तनाव से कुछ होता नहीं है, उस स्ट्रेस से कुछ होता नहीं है, उससे सॉल्यूशन नहीं निकलता है। और आज मैं सॉल्यूशन निकालने की बात आपके लिए लेकर आया हूँ। हम ये देखेंगे कि जो नीट में स्टूडेंट सेलेक्ट नहीं हो पाए उनके लिए अब आगे क्या-क्या विकल्प है और वो क्या-क्या कर सकते हैं। नीट के जो स्टूडेंट हैं जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है, सबसे पहले वो ये देखें कि जो सिलेक्शन उनका नहीं हो पाया है या नहीं, उनका रिजल्ट नहीं आया है, तो क्या गलती उन्हें पिछले साल करी। क्योंकि सबसे पहले बहुत से लोग तो ये सजेस्ट करते हैं कि भाई देखो नीट में तो जो सिलेक्शन है वो पहले या दूसरे अटेम्प्ट में तो होता नहीं है, इसके लिए तो तीन तीन चार चार अटेम्प्ट भी देने पड़ते हैं। बिल्कुल देने पड़ते हैं, बहुत से बच्चे देते भी हैं और तीन तीन चार चार अटेम्प्ट के बाद सेलेक्ट होते भी हैं। परंतु जब वो तीसरा चौथा जब अटेम्प्ट लेते हैं तो उनको पिछले लिए गए अटेम्प्ट की गलतियों को सुधारना होता है। तो अगर आप अटेम्प्ट लेने की सोच रहे हैं और आप सोचते हैं कि भाई एक ड्रॉप और ले लेता हूँ, तो आप सबसे पहले एनालाइज करिए कि पिछले साल आपने क्या गलती करी, ऐसी क्या मिस्टेक आपसे हुई जिसकी वजह से आपका रिजल्ट एंटिसिपेटेड नहीं आया। अगर वो मिस्टेक जो आपने करी है उसको अगर आने वाले ड्रॉप में, आने वाले साल में जो आप ड्रॉप लेंगे उसमें अगर आप सुधार सकते हैं तो आप ड्रॉप ले सकते हैं। परंतु तो आप थक चुके हैं, आपका कॉन्फिडेंस ख़त्म हो चुका है, आपको लगता है कि नहीं अब नीट में सिलेक्शन होना आपके बस की बात नहीं है, या आपको लगता है कि मैं ऑलरेडी तीन चार साल लगा चुका हूँ और अब कोई मतलब नहीं है, तो विकल्प आपके पास बहुत है।
जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, बहुत सारे ऐसे कोर्स हैं जिनमें जाकर भी आप एक अच्छा करियर बना सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप bachelor of pharmacy B pharmacy कर सकते हैं, फिजियोथेरेपी का कोर्स आप बीपीटी कर सकते हैं, बैचलर ऑफ फिजियोथेरेपी कर सकते हैं, बीएससी एग्रीकल्चर साइंसेस में कर सकते हैं, आप BCA bachelor of computer application भी कर सकते हैं। दो आप बायोलॉजी साइड के, परंतु बीसीए की एलिजिबिलिटी ओपन होती है। आप बीबीए कर सकते हैं, बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन। आप बीबीए प्लस एलएलबी लॉ में अपना करियर बना सकते हैं। आप बैचलर ऑफ हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन में जा सकते हैं। आप अगर आसपास देखना शुरू करेंगे ना तो बहुत सारे ऑप्शन आपके पास और बहुत सारे प्रोफेशनल कोर्सेज हैं। जैसे एक एग्जांपल के तौर पे मैं बताऊं आपको, कैरियर पॉइंट यूनिवर्सिटी पर बीसीए प्रोग्राम में एक स्टूडेंट ने कुछ दो साल पहले कंप्लीट करा था अपना बीसीए प्रोग्राम, आज वो 66 लाख के पैकेज पर कनाडा में काम करते हैं बीसीए करके। तो बीसीए के भी इस तरह के पैकेज लग जाते हैं, इस तरह की ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं। एक और स्टूडेंट ने हमारी यूनिवर्सिटी की जिसने बीसीए करा और आज वो जर्मनी में सेवन फिगर सैलरी पे काम करती है। और ऐसे बहुत सारे केसेस है, चाहे लो में लें या कहीं पे भी लें, तो ऐसे बहुत सारे ऑप्शन आपके पास हैं। तो रिजल्ट के आने के बाद जिनका सिलेक्शन होगा उनको तो बहुत बहुत बधाइयाँ और आप आगे बढ़िए, और जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ उनको डिसअपॉइंट होने की ज़रूरत नहीं है। उनको ये सोचने की ज़रूरत है कि नेक्स्ट हम आगे क्या करें। और जैसे मैंने भी आपको बताया कि आपके पास दो रास्ते हैं, एक रास्ता दोबारा ड्रॉप लेने का या एक रास्ता कोई नई स्ट्रीम चुनकर आगे बढ़ जाने का। तो जो नई स्ट्रीम चुनकर आगे बढ़ने का रास्ता वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है, और ड्रॉप वाले में जो खास बात मैंने बताई है वो जरूर देखिए कि क्या इंप्रूवमेंट होगा। और एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैंने आज कैरियर पॉइंट का भी रिजल्ट देखा है, उसको भी एनालाइज करा है और स्पेसिफिकली ड्रॉपर के रिजल्ट को मैंने बहुत एनालिसिस करा और मैंने देखा है कि लगभग 25 से 40% तक की परफॉर्मेंस का इंप्रूवमेंट कैरियर पॉइंट के ड्रॉपर बेस से, टारगेट और सीपीआर बेस से बच्चों का आया है और उन्होंने बहुत अच्छे अच्छे रिजल्ट लेकर आए। एक तो केस बहुत स्पेशल है जिसके लास्ट ईयर 70 नंबर थे और इस साल 620 नंबर आए। तो अगर आपको कैरियर पॉइंट के इस कोर्स के बारे में जानना है तो आप कैरियर पॉइंट के ऑफिस में संपर्क कर सकते हैं, जहां पर हमारा फोकस परफॉर्मेंस इंप्रूवमेंट पर बहुत ज़्यादा रहता है कि किस तरीके से आपकी करंट परफॉर्मेंस से आपको इम्प्रूव कराकर रिजल्ट तक लाया जा सके। और भी बहुत सारे आपके क्वेश्चंस होंगे तो उन क्वेश्चंस को आप कमेंट बॉक्स में लिखिए और मैं कोशिश करूंगा कि आपके क्वेश्चंस का जवाब दूं। तब तक के लिए good bye. I will come again with another podcast focusing on your career opportunities, career growth.